स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। मैं रीना आज आपको कक्षा नौ की हिंदी पढ़ाऊंगी। ये काव्यखंड का पहला लेसन है कबीरदास। तो बेटा कबीरदास जो है ज्ञानमार्गी शाखा के जो है ज्ञानमार्गी के थे कवि, और निर्गुण भक्ति शाखा के ज्ञानमार्गी के जो है ये जो है कवि थे। देखिए बेटा जो है जो काव्य का इतिहास है तो उसको कालों में बांटा गया था। तो एक वीरगाथा काल था और एक भक्ति काल था। जो दूसरा भक्ति काल था तो भक्ति काल की दो शाखाएं थीं, एक शाखा थी सगुण भक्ति शाखा, दूसरी थी निर्गुण भक्ति शाखा। तो जो जो जिन्होंने राम को साक मतलब भगवान को साक्षात माना, उनका एक रूप बताया, उनका रंग बताया, तो वो लोग कहलाए सगुण भक्ति शाखा के। और जिन्होंने बताया ज्ञान का माध्यम लिया, ज्ञान के माध्यम से बताया, तो वो आपको आपके जो है निर्गुण भक्ति शाखा के कवि हुए। तो ये जो है इन्होंने जो है इस तरह कोई रूप नहीं बताया है, इन्होंने ज्ञान से माध्यम को लोग लोगों को मुक्ति प्राप्त करने का रास्ता दिया था, इसलिए जो है इन्होंने गुरु को महत्व माना था और तो इसलिए जो है ये निर्गुण भक्ति शाखा के थे। और सगुण भक्ति शाखा में जैसे तुलसीदास जी हैं, सूरदास जी हैं, इन्होंने जो है ईश्वर को साथ एक नाम दिया, एक जो है उनका रूप बताया, उनका आकार बताया। तो ये जो है आपके उसके बाद भी जो है सगुण की दो और भी भागों में बांटा गया, एक कृष्ण मार्गी और राम मार्गी, मतलब रामा सही और कृष्णा सही। मतलब राम को जो मानते थे, जो राम के भक्त थे वो रामा सही कहलाए, और जो कृष्ण के भक्त थे वो कृष्णा सही कहलाए। और उसके बाद निर्गुण की जो शाखा थी जो है एक थी ज्ञान मार्गी और दूसरी थी प्रेम मार्गी। तो बेटा ज्ञान मार्गी में जिन्होंने ज्ञान के द्वारा उपदेश दिया वो ज्ञान मार्गी कहला, जैसे कबीरदास जी हैं। और प्रेम मार्गी जिन्होंने प्रेम के द्वारा ईश्वर को प्राप्त करने का रास्ता बताया था वो प्रेम मार्गी कहला। इसमें जो है मलिक मोहम्मद जायसी हैं जो आपके प्रेम मार्गी के हैं। तो इनका आज संक्षिप्त परिचय आप लोग बेटा देख लीजिए। संक्षिप्त परिचय है, जन्म जो है तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में हुआ था। जन्म स्थान इनका काशी में हुआ था। लालन पालन नीरू एवं नीमा, इनके पिताजी का जो, जो माता पिता थे उनका नाम था नीरू और नीमा। ये पालन करने वाले हैं। पत्नी लोई, पुत्र कमाल, पुत्री कमाली। मृत्यु जो है पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में। कहाँ हुआ मृत्यु, कहाँ हुआ था इनका? मगहर में। गुरु इनके कौन थे? रामानंद। प्रमुख रचनाएं बीजक एवं कबीर ग्रंथावली बीजक के संग्रह हैं, साखी शब्द रामायणी। तो चलिए आगे इनका जीवन परिचय और देख रहे हैं विस्तार में। महान समाज सुधारक एवं संत कवि कवि कबीरदास का जन्म काशी में एक विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ था, जिसने समाज के लोकलाज के भय से इनको लहरतारा नामक तालाब के समीप छोड़ दिया, जहां से नीरू व नीमा नामक एक जुलाहा दंपति ने इनको अपने घर उठा लाए और इनका लालन पालन जो है इनका पालन पोषण किया और इनका नाम कबीर रखा। इनकी पत्नी का नाम लोई और पुत्र व कन्या का नाम कमाल व कमाली। कबीर पंथियों के ग्रंथ कबीर चित चरित्र जो है बोध में इनके जन्म के संबंध में ऊपर निम्नलिखित उक्ति दी गई है। चौदह सौ पचपन साल गए, चंद्रवार एक ठाट गए, जेठ सुदी बरसात को पूर्णमासी प्रकट हुए। इस उक्ति के आधार पर ज्येष्ठ शुक्ल पूर्णिमा सोमवार को जो है तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी वो इनका जन्म माना जाता, माना जाना चाहिए। बाबू श्याम सुंदर दास, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी भी पंद्रह सौ चौवन विक्रम संवत जो है को ही कबीर का जन्म संवत स्वीकार करते हैं। कहा जाता है कि इनके जीवन का अधिक समय काशी में ही बीता। बड़े होकर ये अपने माता पिता के कार्यों में हाथ बटाने लगे और बचे समय में ईश्वर भक्ति करते तथा विभिन्न संप्रदाय के धर्माचार्य धर्माचार्यों की संगत में रहते। इस अंधविश्वास को दूर करने के लिए काशी में मृत्यु होने से स्वर्ग मिलता है। ये अंत, अंतिम समय काशी छोड़कर मगहर चले गए। वहीं का शरीर छोड़ा। एक जनश्रुति के अनुसार इनकी आयु 120 वर्ष थी। इस संबंध में एक उक्ति इस प्रकार संवत पंद्रह सौ पचहत्तर कियो मगहर को गौन, माघ सुदी एकादशी रलो पौन में पौन। कहा जाता है कि ये एक विधवा ब्राह्मणी के कोख से जन्म लिए थे। इनका लालन पालन नीरू नीमा ने किया था। इनकी पत्नी का नाम लोई और पुत्र और पुत्री का नाम कमाल और कमाली था। ये जो है सभी धर्म के लोगों के साथ रहते थे, जिस पे इन, इन पर जो है सभी धर्मों का प्रभाव पड़ा। और जो है ये बताया जाता था काशी में मरने पर लोग स्वर्ग को प्राप्त होते हैं और मगहर में मरने पर जो है नरक मिलता है मनुष्य को। तो इसलिए ये इस इस अंधविश्वास को दूर करने के लिए अंत में मगहर चले गए और जो है इसी मान, मान्यता को जो है मिटाने के लिए जो मान्यता थी इसको दूर करने के लिए इनकी मृत्यु पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में इनका जो है वहीं पर इनका देहावसान हो गया था। इसमें क्या है जो है ये इन, इनको हिंदू भी मानने वाले थे और जो है मुस्लिम भी मानने वाले थे। तो दोनों जो है मुस्लिम जो है इन्हें दफनाना चाहते थे। देखिए ये यहाँ पे लिखा हुआ है कि इनके अंतिम संस्कार को लेकर हिंदू मुस्लिम में खूब विवाद हुआ, क्योंकि हिंदू उन, इनका दाह संस्कार करना चाहते थे और मुसलमान इन्हें दफनाना चाहते थे। तो कहा जाता है कि जब इनके शव को कफन उठाया गया तो शव के स्थान पर कुछ पुष्प रखे थे जिन्हें दोनों धर्म अनुयायियों ने आधा आधा बांट लिया। इस प्रकार बेटा ये इनका जो है जीवन परिचय समाप्त हुआ। उसके बाद आपको इनकी रचनाएँ बस एक ही है, बीजक, और बीजक के जो है संग्रह में है साक्षी शब्द रमैनी। इनकी भाषा थी काव्य, देखिए भाषा देख लीजिए। भाषा जन भाषा जन के अदा के द्वारा भक्ति निरूपण के कार्य को आ, कार्य को आरंभ करने का श्रेय कबीर को ही है। और इनकी भाषा जो है, भाषा में भोजपुरी, अवधी, राजस्थानी, पंजाबी, अरबी और फारसी के शब्दों का प्रयोग मिलता है। इसी कारण आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इनकी भाषा को सधुक्कड़ी कहा है। इनकी भाषा में सारी भाषाएँ जो है मिली हुई हैं, इसीलिए सधुक्कड़ी के साथ साथ इसे पंचमेल खिचड़ी भी बोला जाता है। ये जो है जो है इनकी और इनकी जो शैली है बेटा वो मुक्तक काव्य शैली है। ये आपका जो है जीवन परिचय जो है कंप्लीट हो गया है। कल जो है इनकी जो रचना साखी है उसके बारे में आपको बताऊंगी।